क्या हुआ जब जमीन के 6 किलोमीटर अंदर मिला कुछ ऐसा देखकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस घटना की शुरुआत करने से पहले महादेव के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले। यह सत्य चमत्कारी घटना है उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में आने वाले रघुनाथपुर गांव की, जहां पर कमलेश पाटीदार नामक किसान अपनी 19 वर्षीय बेटी सीमा और अपनी पत्नी के साथ रहा करते थे। गांव में उनकी 10 एकड़ जमीन थी, जिसके ऊपर खेती बाड़ी करके वे अपना जीवन यापन कर रहे थे। सीमा की शादी की उम्र हो चुकी थी और कमलेश जी ने अपनी बेटी की शादी के लिए जमीन के एक भाग को बेचने का निर्णय लिया, लेकिन गांव के ठाकुरों ने कमलेश जी की एक एकड़ जमीन पर नहीं बल्कि सारी जमीन के कागजातों पर अंगूठे लगवा लिए और सारी जमीन को अपने नाम कर लिया। कमलेश जी के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ था और अदालत में केस लड़ने के भी पैसे उनके पास नहीं बचे थे। जितने पैसे उनके पास थे उससे उन्होंने अपनी बेटी की शादी कराई और कंगाल होकर मेरठ अपनी पत्नी के साथ आ गए। जिसके बाद वे मेरठ में एक सरकारी हवेली जो कि राजा महाराजाओं के समय की बनी हुई थी, उसमें देखभाल का काम करने लगे। कमलेश जी रोजाना महादेव की पूजा करते थे और उन्हें भरोसा था एक दिन सब कुछ सही हो जाएगा। उनकी पत्नी उनसे कहा करती थी, भगवान ने हमें इतने कष्ट दिए, फिर भी आप इनकी पूजा क्यों करते हैं? तब कमलेश जी ने कहा, चिंता करने का अर्थ है कि भगवान की व्यवस्था पर संदेह करना। अगर महादेव ने हमें यह पहुंचाया है तो इसके पीछे भी कुछ न कुछ हमारा ही अच्छा होगा। वे दोनों पति पत्नी दो वक्त की रूखी सूखी रोटी में ही अपना जीवन काट रहे थे, लेकिन एक रात को कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद कमलेश जी की पूरी जिंदगी ही बदल गई। कमलेश जी को सरकारी हवेली में रात 12 बजे एक कारपेट के नीचे साफ सफाई के दौरान तहखाना दिखाई दिया। जब उन्होंने उस तहखाने का दरवाजा खोला तो अंदर चढ़ाव जा रहे थे। उन्होंने एक टॉर्च ली और चढ़ाव के माध्यम से उस तहखाने के अंदर जाने लगे। ऐसा लग रहा था जमीन के अंदर वो भाग बहुत गहरा था और देखते ही देखते वे उस तहखाने के 2 से 3 किलोमीटर अंदर जा चुके थे, लेकिन अभी तक कुछ खासी उनके सामने नहीं आया था। लेकिन जब लगातार वे उस तहखाने के अंदर 6 किलोमीटर नीचे उतर गए, तब वहां पर उन्हें एक बहुत पुरानी और बेशकीमती तिजोरी दिखाई दी। उन्होंने उस तिजोरी का ताला तोड़ दिया और अंदर देखा तो बेशकीमती हीरे जवाहरात और सोने के सिक्के उस तिजोरी में मौजूद थे और उस सोने की चमक से कमलेश जी की आंखें चौंधिया गई। जब उन्हें खजाना मिला तो उनकी पत्नी समझ रही थी कि अब हमारी ज़िंदगी आलीशान हो जाएगी, हमारी सारी मुसीबतें हल हो जाएगी। लेकिन कमलेश जी महादेव के सच्चे भक्त थे। उन्होंने वो सारा खजाना सरकारी संपत्ति समझकर सरकार के हवाले कर दिया। उनकी इस मूर्खता पर उनकी पत्नी को बहुत गुस्सा आया, लेकिन कुछ ही दिनों में उन्हें खुशखबरी भी प्राप्त हो गई कि कमलेश जी ने जिस खजाने की खोज की है उसकी कीमत 50 करोड़ रुपए है। उनकी ईमानदारी को देखते हुए सरकार खजाने का दो प्रतिशत भाग उन्हें देना चाहती है। और मुआवजे की संपत्ति पाकर कमलेश और उसकी पत्नी हक से पुनः रघुनाथपुर गांव आए, अदालत में केस लड़ा और छः माह की अवधि के बाद उस केस को जीतकर पुनः अपनी जमीन अपने नाम करी। वास्तव में दोस्तों, भगवान जो भी करते हैं हमारे अच्छे के लिए ही करते हैं। बस इंसान को चाहिए कि वो अच्छे समय में घमंड ना करे और बुरे समय में धैर्य धारण करे। इस घटना को लेकर आप क्या विचार रखते हैं हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और वीडियो को लाइक करके रोजाना ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। अभी के लिए आप सभी दर्शकों को हर हर महादेव।